यहासी वह एक नारियल की तरह है जो बाहर से दिखने में बहुत श्ट्र prochain है पर अंदर से बहुत नर्म है हम आज तक जितने भी टूल्स देखते आए या फिर बाहर हम जितने भी टूल्स देखते हैं जो भी चिजे देखते हैं वो सभी हमें paid दिखते आए या फिर limited दिखते आए मतलब वो बहुत strong दिखता है हमें हमारे perspective से SEO के लिए कई सारे free tools भी available है जिसकी information आपको और कहीं नहीं मिलती है So friends मैं अजय ठाकरे from t-learning.com और इस channel के उपर हम आपको हमेशा free tools के बारे में information देते रहेते आज की इस video में हम देखने वाले कि कुछ essay extension जो की free है और वो आपको essay में बहुत सारी मदद करेंगे तो चले वीडियो शुरू करते हैं और हाँ आपने अभी तक वीडियो को like नहीं किया है तो वीडियो को जल्दी से like कर दीजे जिससे कि मुझे और लोगों तक पहुचने में help होती है तो चले वीडियो शुरू करते हैं तो friend हमारा सबसे पहला extension है SEO minion तो मैं इसके उपर click करता हूँ जैसे मैंने SEO minion के उपर click किया SEO का जो हमारा panel है वो हमारे सामने open हो गया तो चले हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या है और friends आपने अभी तक hosting नहीं खरी दिया है और hosting के उपर आपको offer चाहिए तो मैंने hostinger की link description में दे रखी है वो बहुत अच्छी hosting है वहां से आपको बहुत कम पैसे में आपको hosting मिल जाएगी और उसे के साथ यहां पर hosting के coupon भी available है यहां से आप coupon लेके उसके उपर डालके और जागा discount भी ले सकते हैं तो वापस आते हैं हमारे इस tool के उपर यहां पर जैसे मैंने click किया आप यहां पर देख सकते हैं कि completely free tool है यहां से हम on page analysis, highlighter all link, check broken link और बहुत सारी चीज़े यहां पर हमें मिल जाते हैं सबसे पहले हम analyze on page के उपर click करते हैं analyze on page यहां पर click करने के बाद यहां हमें हमारी website का URL दिखाएगा हमारी website के अंदर कितने words है और कितने character है यहां पर दिखाएगा उसे के साथ हमारा title क्या है, meta description क्या है, उसे के साथ canonical हमने इस page को अगर करके रखाए तो हमारा canonical link क्या है उसके साथ meta robot के बारे में बताएगा, हमारे website के उपर h1 tag कुन से, h2 कुन से, कितने लगे हुए, वो सभी भी यहां पर दिखाएगा और उसे के साथ भी हमें और सारी information भी यहां पर मिल जाएगी, उसे के साथ total images कितनी है वो भी हमें यहां पर पता चलेगा उसे के साथ हम उससे एक click में download भी कर सकते हैं, हमने कितनी images को index दिया हुआ है, कितनी को नहीं दिया है, वो भी यहां पर हमें मिल जाएगा उसे के साथ हमारे tags भी यहां पर पता चलेगा open graph के open graph के tag क्या है हमारा text tag है उसका URL, title, type क्या है, image, image हमने open graph को दी है नहीं है सबी चीज़े हमारी यहां पर दिखाई देगा तो इस तरह से हम on page SEO analyze कर सकते हैं उसे के साथ highlight all link मतलब हमारी website के उपर जितनी भी link है वो सबी link को यहां से highlight कर देगा तो आप यहां पर देख सकते हैं कि सबी link यहां पर highlight हो गई है next option है हमारा highlight all link जैसे मैंने इसके उपर click किया आप यहां पर देख सकते हमारी website के उपर जितनी भी links होगी वो सबी highlight हो गई होगी पर अगर हमें सिर्फ internal link को highlight करना है तो हमें सिर्फ यहां पे click करना होगा जिस से कि हमारे internal link है शिर। highlight होगी और एक्सटरनल link को भी करना है तो यह सिर्फ external link को भी select कर सकते हैं आप, all link ऑब all link को भी कर सकते हैji, follow, no follow आपको जो भी link इस website के परफेक्ट टूल है इसमें हमें सभी वैलेट इन्वैलेट 404 सभी की सभी यहां पर लिंक्स हमें दिखाई देगा और उसे के साथ उसमें कौन सा क्या है वह भी हमारे सामने दिखा देगा उसी के साथ यहां पर यहां पर दिखाई देगा उसी के साथ यहां पर बहुत सी चीज़े जो भी हमें चाहिए हम उनका यूज कर सकते हैं कि फरेंड्स हमारा नेक्ट टूल है कीवरड़ एवरिवेर यह बहुत सारी इनफॉर्मेशण ले सकते हैं जैसे की हमने जो भी हैं पर कीवरड्स किया है उसके बारे में उसका जो ट्रेंड है वह कितना बल रहा है और कैसे कैसे कम हो रहा है, यह जो SEO हमने यहां पर SEO keyword लिखा है, तो उसका train हमें यहां पर दिखाता है, पूरा train हमें दिखाएगा, वो 7 दिन का भी देख सकते हैं, 30 दिन का, 3 मेने का, 12 मेने का, 5 साल का, या all time का, कितना भी पुराना train है हम यहां से देख सकते हैं, उसे के साथ Google के उपर search करने के बाद, Google जो भी website हमें suggest करता है, उसका, हम यहां पर monthly organic traffic देख सकते हैं, particular URL का, या उस पूरी website के उपर monthly organic traffic कितना है, वो भी हम यहां से देख सकते हैं, इसके total keyword कितने हैं, जो rank कर रहे हैं, और वो भी इस page के लिए, और total keyword कितने हैं, जो पूरी website के लिए rank क देख सकते हैं, और उसे के साथ यहां पर click करके हम इस website के अंदर के top pages भी हम देख सकते हैं, तो यह तो हो गया इसका search engine वाले page की उपर का importance, उसे के साथ अगर हम जड़ा नीचे scroll करें, तो यहां पर हमने जो keyword search किया है, उसके related भी keyword कौन-कौन से आएगे, वो भी हमें यहां दिखाएगा, उसे के साथ यहां पर लोग इस keyword के related और कौनसे keyword search करते हो भी हमें यहां पर दिखाएगा, trending keyword क्या है, इस topic के related, वह भी हमें यहां पर यह दिखाएगा, और इसी topic के related हमें, long tail keyword भी यह दिखाएगा, मतलब keyword research के लिए, complete tool है, हम एक keyword related, कितनी keyword है, जो कि आजकल लोग search करते हैं वो सभी information यह हमें यहाँ पर देगा उसे के साथ दोस्तों अगर आप एक YouTuber है या फिर कोई YouTube के उपर लगे हुए tag धुनना चाहते हैं तो उसमें भी यह वाला tool हमें help करता है हम किसी भी YouTube के वीडियो के उपर जाए या फिर किसी भी चैनल के उपर जाए तो उसके उपर लगे हुए पूरे tag हमें यह दिखाता है कि कौन-कौन से tag उस particular वीडियो में लगाए हुए और उसे के साथ हम कौन से tag यहाँ पर डाल सकते हैं यह पूरी चीजे हमें यहाँ पर दिखाता है यहाँ आप देख सकते कि YouTube टेग जनरेटर है इसके उपर क्लिक करेंगे तो हमें अच्छे खासे टेग यह जनरेट करके देगा तो फ्रेंट इस तरह से यह टूल हमें YouTube के ऊपर भी ग्रो करने में मदद करता है और इसकी भी लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे रखिए हमारा नेक्स्ट टूल है उबर सजेस्ट हो सकता है उबर सजेस्ट के बारे में या फिर इसके इस एक्सेंशन के बारे में आपने पहले सुनाओं फिर भी हमारा बताना काम है तो फ्रें यह हमें बताता है अगर हम ads चला रहे हैं पर क्यूंकि हमें सिर्फ SEO अगर करना है तो आपने जो keyword search किया उसके related यहाँ पर सभी keywords आपको दिखाता है उसे के साथ उस पर search का volume कितना है और उसे के साथ उसका standard difficulty कितने है उस particular keyword के उपर आपको कितनी difficulty है रैंक करने के लिए यह भी यहाँ पर बताता है cost per click मतलब आप उसके उपर अगर add चलाते है उस keyword के उपर तो आपको कितनी cost per click आएगी उसे के साथ ओ keyword कितनी बार search करा जाता है यह तो मैंने आपको पहले बताए सभी चीज़े यहाँ पर आपको देखेगी उसे के साथ आपको यहाँ पर जितने भी search result कि टाइगे उन सभी result की यहाँ पर हर रिजल्ट की domain author iki कितनी एस्टिमेटेट्राफिक कितना है मतलब इस्टिमेटेटेमेटेमर्स्टली ट्राफिक उसी के उपर या उस website के उपर कितना आता है उसे के जाए उसके कितनी शेयर लग कितना शेयर करा गया पिंटरेग कर इसे क के साथ ऐसे कितने domain से particular domains जैंग में और वेबसाइट बोल सकते हैं तो युनिक जो कि इसे लिंक करती इस वाले वेबसाइट को लिंक करती सभी चीजह हमें यहां पे देख सकते हैं इसी के साथ यह आपको यहाँ पे बने-बनाए मिल जाएगे यहाँ अगर क्लिक करते हैं प्रिपोजिशन और कमपैरी दोने सभी चीज आपको यहाँ फ्री में मिल रही है दोस्तों एक इसके बाद इसके यहां पर ट्राफिक की पोजिशन क्या है यह भी आपको यहां पर सब कुछ पता चल जाएगा और यह सब ही रिजल्ट के लिए आपको यह चीज है पता चल जाएगे और वह भी बिल्कुल फ्री पर दोस्तों यह तो हो अब बैक लिंक और साइट डिद डोमेन उवर्व के अंदर आपको पर्तिकुलर जो डोमेन है वह कितने और रहें की एसका एक उप्ड़ा त्टराफिक कितना यह सबी इसके अंदर प्रॉब्लम है क्योंकि यह थोड़ा पूराना डाटा दिखाता है और हर यह तोल आपको थोड़ा पूराना डाटा दिखाएगा क्योंकि यह खुद से गुगल के पास से खरीते हैं और गुगल इन्हें एकदम से फ्रेज डाटा दो नहीं देगा नेक्स्ट है पर्टिकुलर, जिस website के ऊपर आप है। उस website के ऊपर कितना monthly traffic आता है कि हमें यहां पर दिखाता है किस मन्त में कितना traffic आया था उसी के अदसाथ यसी कीवर्ट की रैंकिंग कितनी keyword यहां पर rank करें उनकी ranking क्या है यह भी आपको यहां पर पता चल जाता है Top Pages by Country, Country-wise कितने Top Pages है यह भी आपको यहाँ पर पता चल जाता है Top Keyword by Country यह भी आपको यहाँ पर पता चल जाता है आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको Top Keyword मिल जाएगे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको Backlinks मिल जाएगे और यहाँ पे site audit पे click करेगे तो यह complete site का audit करके आपके सामने यह ला देगा तो friends यह 100% audit इसने complete कर दिया है पूरी website को crawl कर लिया है अब यहाँ पे देख सकते कि इसका on page SEO का score 88 दिखा रहा है organic monthly traffic, organic keyword, backlink यह सबी चीचे दिखा रहा है उसे के साथ इसके अंदर कितने broken link है कितने इसका health score कितना है redirect कितने है, heavy issues कितने है उसे के साथ critical error, warning, recommendation सभी चीज़े यहाँ पे बताएगा उसे के साथ इस website का speed क्या desktop के उपर और mobile के उपर क्या speed है यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका speed बहुत कम है speed actual में दिखाता है उसे के साथ कितने pages ऐसे जिसके उपर जो word count है, वो low है title tag जो बहुत लंबे है तू लॉँग है, ऐसे title tag और जिसके कुछ title tag जो बहुत शोटे है ऐसे बहुत से error जो भी आपके website के अंदर complete error से वो सभी चीज़े हैं यहां पर free में बताता है एक बहुत अच्छा extension है आप इसे install कर सकते हैं तो friends हमारा next tool है SEO quick SEO quick एक बहुत अच्छा SEO tool है इसकी मदद से आप किसी भी website का या फिर google search में आई हुए किसी भी link का detail SEO के parameter निकाल सकते हैं जैसी के आप यहां पर देख सकते हैं मैंने यहां पर SEO search किया तो keyword difficulty मुझे यहां पर बता रहा है वो भी percent में उसे के साथ जितनी में नीचे links आई उन सभी link के बारे में आप यहां पर देख सकते हैं मुझे क्या के दिखा रहा है इस सबी link के बारे में मुझे यहाँ पर बिंग का score दिखा रहा है Alexa ranking दिखा रहा है उसे के साथ उसकी age मतलब archives वाले जो website है उसके उपर इसकी कितनी age है उसके बारे में पूरे detail यहाँ पर दिखा रहा है उसे के साथ यहाँ पर आपको यल दिख रहा है वो ACM Rush की back links है मतलब यह back link वाला data इसने ACM Rush से लिया हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ यल दिखा रहा है मतलब ACM Rush से लिया हो data है यहाँ पर इसकी total backlinks बता रहा है यह उसके subdomains की backlink बता रहा है यहाँ पर यहाँ पर वेब मास्टर के उपर का score दिखा रहा है यहाँ पर इसकी Alexa ranking दिखा रहा है उसे के साथ यहाँ पर SM Rush के उपर की जो ranking है वो दिखा रहा है और यहाँ पर हर चीज जो भी हमें SEO के लिए important है जिसके हमें actual पैसे देने पड़ सकते हैं so friends यह हो गए हमारा second extension पर extension यहें पर खतम नहीं होता अबर आप किसी website को open करते हैं जैसे कि मैंने मेरी website open कर ली तो मुझे मेरी website के बारे में यहाँ पर पूरा data दिखाएगा कि Google index की ranking क्या है मेरी उसे के साथ ACM Rush की backlink कितनी है मेरी उसे के साथ ACM Rush के उपर मेरी subdomains क ranking कितनी है उसे के साथ ACM Rush के हिसाब से मेरी subdomains की ranking कितनी है Bing webmaster मेरा क्या score है उसे के साथ Alexa ranking कितनी है मेरी यहाँ पर age कितनी है मेरी यहाँ पर मैरी मैंने आभी तक मेरी website के उपर क्या क्या किया यह सबी चीज़े आपको हर date के हो है नुसर हर चीज दिखाएगा आप सिर्फ page पर क्लिक करना है new tab open हो जाएगी यहाँ पर Facebook share कितने है एक्चुल यह website किसकी है किसके email के उपर register है उसका नाम क्या पर पर संका पूरी information आपको यहाँ पर मिल जाएगी यहाँ पर source code मिल जाएगा मतलब जो भी चीज आपको चाहिए वह सबी चीज आपको यहाँ पर मिल जाएगी वह भी विल्कुल free में उसे के साथ इसके ओपर external link कितनी है इंटर्नल लिंक कितनी है keyword density कितनी है उसे के साथ पहुत सारी चीज जो भी आपको जाएगे वह सबी चीज यहाँ पर आपको free में मिल जाएगी यह हो गया हमारा आज का तिसरा extension है हमारा यहाँ पर next tool है mode bar, mode bar के बारे में हो सकता है आपने सुना हो mode bar यह भी एक बहुत अच्छा extension है चलिए हम इसके टेस्ट करते कि इसके उपर हमें क्या क्या दिखाता है तो इसके लिए मैं इस EM के उपर click करता हूँ और page को reload करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते कि जैसे मैंने mode bar के उपर इसलिए इसे mode bar केते हैं तो चलिए हम इसे टेस्ट करते हैं कि इसके उपर एक क्या क्या दिखाता है तो सबसे पहले आप अगर देखे तो यह page analysis है page analysis के अंदर particular आपने जिस website के उपर visit किया है उसका URL page title उसका उस page का particular meta description उसके साथ meta keyword h1 tag h2 tag और इस page के उपर हमने कौन से keyword highlight किये उस सभी चीज़े यहां पर दिखाएगा जन्रल एट्रिब्यूट जन्रल एट्रिब्यूट के अंदर मेटा रोबोट वगरे सभी चीज़े आपको दिखाएगा कि लोट टाइम क्या है वगरे इस सभी चीज़े उसे के साथ schema markup पर बारे में भी हमें यहां पर पूरी कितनी है इस्टरनल कितनी है इंटरनल कितनी है या फिर अधर जो भी इंफार्मेशन आपको चाहिए वह सभी इंफार्मेशन यह आपको दिखाता है तो चलिए मैं फॉलो लिंक के ऊपर क्लिक करता हूँ जैसे मैं फॉलो के ऊपर क्लिक करता हूँ मेरी website के अंदर जितनी भ follow में आ गए तो यह सभी यहाँ पर इनका सभी का color यहाँ पर change हो गया तो इसे मैं यहाँ पर diselect करके अभी external को select करता हूँ जैसे मैंने external को select किया आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी इसमें जो external link है वह यहाँ पर highlight हो गए मेरे website के अंदर जितनी बी external link रहेगी वह सभी यहाँ पर highlight हो जाएगी उसे के साथ अभी मैं external को नहीं internal को select करता हूँ तो जैसे मैंने internal link के उपर click किया जितनी बी internal link है सभी यहाँ पर highlight हो जाएगा आप बोलेगे यह क्यों highlight हुआ क्योंकि यह जो भी social share वाली link है यह पहले मेरे website के अंदर trigger होती है फिर social media के उपर जाती है क्योंकि आपको मेरी वाली website शेयर करनी होती है तो इसलिए यहाँ पर highlight हो गई तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जितनी भी internal link है सभी के सभी यहाँ पर highlight हो गई मतलब link के बारे में आप पूरा audit यहाँ से framework कर सकते हैं यह तो हो गया मोजबार का किसी website के उपर जाने के बात का result मतलब किसी website के उपर जब आप जाएंगे तब वो क्या चीज़े दिखाता है पर अगर जब आप Google search के उपर रहते हैं तो भी अगर आपके website के अंदर मोजबार है तो आप आते हैं जिनका यूज मैंने आज पहले ही कर लिया इसलिए आपको यहाँ पर मैं नहीं दिखा सकता और नेक्ट जब वीडियो देख बनाएंगे उसमें मैं आपको यह जरूर दिखा हुगा उसे के साथ यहाँ पर डीए पर भी आप हर website का यहाँ पर देख सकते हैं सो फ्र के लिए आप मेरे इस वीडियो को जरा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए बेल आइकोन दबाएए अगर मुझे इस वीडियो के उपर अच्छे खासे व्यूम मिले तो मैं गैरेंटी से दूसरा वाला वीडियो ले झाला वीडियो